हिमाचल में दोस्तों बासठ रुपये महँगी हुई खाद। सिंगल सुपर phosphate के दाम बढ़ने से किसानों, बागवानों को झटका। नकदी फसलों और फसलों, फलों की पैदावार बढ़ाने में किया जाता है इस्तेमाल। नव वर्ष के आगमन से पहले केंद्र के झटके से फलों के दाम बढ़ने की आशंका। केंद्र सरकार ने नव वर्ष के आगमन से पहले किसानों और बागवानों को खाद के दामों में वृद्धि करके झटका दे दिया है। नकदी फसलों और फलों की पैदावार बढ़ाने में इस्तेमाल की जाने वाली सिंगल सुपर phosphate के दाम सरकार ने बासठ रुपये प्रति बैग बढ़ा दिए हैं, जिससे हिमाचल प्रदेश के किसानों को अब सिंगल सुपर phosphate खाद खरीदने के लिए अपनी जेब ढीली करनी होगी। जहां पहले यह खाद 50 किलो का बैग सात सौ पचास रुपये में आता था, अब इसकी कीमत आठ सौ बारह रुपये हो गई है। इस खाद का मुख्य रूप से इस्तेमाल फलों की ग्रोथ के लिए किया जाता है, लेकिन अब इसके दाम बढ़ने की सूरत में हिमाचल प्रदेश में फलों के दाम भी बढ़ने की आशंका है। अगर आप कुल्लू ज़िले की बात करें तो वहाँ पर 2022-23 में 830 metric ton single super phosphate खाद का उपभोग बागवानों द्वारा फलों की पैदावार के लिए किया जाता है। हिमफेड कुल्लू और लाहौल स्पीति के एरिया मैनेजर विजेंद्र रावत का कहना है कि हाल ही में सिंगल सुपर phosphate खाद के दाम बढ़ गए हैं।